बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel sajda ka kitchen. आज हम आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं egg pakoda की रेसिपी, जिसे एग कटलेट भी कहते हैं। ये बहुत सिंपल है दोस्तों, आप इस रमज़ान इसे ज़रूर ट्राई करें। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पे एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। पानी जैसे ही थोड़ा सा गुनगुना हो जाएगा तभी हम इसमें एग डालेंगे। हमने यहाँ पे तीन अंडे का इस्तेमाल किया है। आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा अंडे लें और इसे हम 10 मिनट बॉईल करेंगे। 10 मिनट में अंडे जो है वो बहुत आसानी से बॉईल हो जाते हैं। चलिए गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तब तक हमने यहाँ पे आलू को बॉईल करके रखा है पहले ही और इसको हम अच्छी तरीके से मैश कर लेंगे। हम ग्लास की मदद से आलू को हमें मैश कर लेना है। इधर एग भी अच्छे तरीके से ठंडे हो चुके हैं। चलिए हम उसका छिलका भी निकाल लेते हैं और यहाँ पे छिलका निकालने के बाद इसको कट कर रहे हैं। आपको इस तरीके से सिंपली कट कर लेना है। हम यहाँ एक एक का दो भाग कर रहे हैं। आप चाहें तो इसका चार भी कर सकते हैं। आप जिस तरह बनाना चाहते हैं बस प्रोसेस वही हो, एक बड़ा या छोटा रख सकते हैं। आप चाहें तो पूरा गोटा एग भी रख सकते हैं। हमने यहाँ पे सारे एग को यहाँ पे कट कर लिया है। अब हम चलते हैं दूसरी प्रोसेस में। इसके लिए हमने यहाँ पे एक कढ़ाई गरम कर लिया है और इसमें हम दो से तीन टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डालेंगे और तेल गरम होते ही हम इसमें डालेंगे हींग। वन पिंच के बराबर हमने यहाँ पे हींग लिया है और आधा टेबल स्पून हमने यहाँ पे जीरा सीड्स लिया है और इन दोनों को एक मिनट तक हम थोड़ा सा पका लेंगे। थोड़ा सा ये जब भुन जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे ओनियन। ये बहुत टेस्टी बनते हैं दोस्तों, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। चलिए हमने इसको अच्छी तरीके से भून लिया है। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, इसको हमने बारीक चॉप किया है और इसको हम इसमें डाल देना है और इसको हमें थोड़ा सा सौटे कर लेना है। हमें इसमें गोल्डन कलर का या पिंक कलर का कोई कलर नहीं लाना है, बस इसे थोड़ा सा हम कलर हल्का सा चेंज होने के लिए इसको हम फ्राई करेंगे। प्याज जो है इसमें गोल्डन ब्राउन प्याज अच्छे नहीं लगते हैं, अगर आपकी पसंद है तो आप कर भी सकते हैं। चलिए अब हम थोड़ा सा इसको और अच्छी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं हल्का सा ये कलर चेंज हो चुका है। मसाले में हम इसमें हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून से भी थोड़ा सा कम जीरा पाउडर, जितना तीखा खाना चाहते हैं उसे according red chilli powder, half table spoon धनिया पाउडर और हाफ टेबल स्पून से थोड़ा सा कम हमने लिया है गरम मसाला पाउडर। इन सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हमने इसमें सॉल्ट भी डाला है, कैमरे में नहीं आ सका, कैमरा बंद हो गया था, वो भी आप याद से ज़रूर डालें, नमक को स्किप ना करें वरना उसकी वजह से आपकी पूरी रेसिपी जो है वो डिश ख़राब हो सकती है। चलिए इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आलू। आलू को हमने पहले ही बॉईल करके रखा था और मैश भी करके रखा था। इन सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अगर आप उस टाइम पे सॉल्ट नहीं डाल पाएँ तो अभी आप इस टाइम पे सॉल्ट डाल सकते हैं और इसे आपको दो से तीन मिनट तक बहुत अच्छी तरीके से आपको इसे भून लेना है।
और भूनने के बाद चलिए अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। इसके बाद चलिए हम यहाँ पे एक बॉल ले लेंगे, इसमें हम टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डालेंगे और एक कप पानी डालेंगे और इन सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स करके एक पतला सा घोल यहाँ पे तैयार कर लेंगे। आप इसकी जगह एग ले सकते हैं, एक या दो एग आप तोड़ के अच्छी तरीके से फेंट के ले सकते हैं, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। मेरे पास एग अभी अवेलेबल नहीं थे तो मैंने इसीलिए कॉर्नफ्लोर लिया है, इससे भी काम बन जाएगा। अब क्या करना है, आलू को पहले हाथों पे स्प्रेड करना है, उसमें एग रखना है आपको, अंडे, कटे हुए अंडे, और ऊपर से फिर आपको थोड़ा सा आलू दे के इसको अच्छी तरीके से मोड़ देना है। ये देखिए फिर से दिखा रही हूँ आपको, पहले हाथों पे स्प्रेड करें और इसके ऊपर अंडे रखें और फिर थोड़े से आलू दे के आप चारों साइड से हाथों से अच्छी तरीके से मोड़ दें। ये आपका जो एक कटलेट है वो इस तरीके से रेडी हो चुका है। हमने सारे बना लिए हैं। चलिए अब हम इसको डिप करेंगे यहाँ कॉर्नफ्लोर में। अगर आप एग लिए हैं वो ज़्यादा बेटर रहेगा, मैं बार बार बोल रही हूँ, तो उस जगह पे आप एग में इसको डिप करें, स्पून की मदद से ही करें और इसमें भर भर के हाथों से अच्छी तरीके से दबा दबा के इस तरीके से आपको लगाना है इसमें ब्रेड क्रम। ये देखिए हमने इसमें ब्रेड क्रम लगा लिए हैं, ये आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, चलिए एक और आपको करके दिखा देती हूँ। ये बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है दोस्तों, हमेशा आप egg pakoda खाते हैं, कभी इस तरीके से आप ट्राई करके देखें। egg pakoda का ही तरह है पर थोड़ा सा डिफरेंट है इसमें। चलिए इस तरीके से हमें फिर से इसमें ब्रेड क्रम लगा लेना है और ये दूसरा कटलेट भी हमारा जो है वो पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। चलिए हम यहाँ तेल गर्म होने के लिए पहले ही रख दिए थे। ये देखिए कटलेट रेडी हो चुका है और तेल भी हमारे गर्म हो चुके हैं। अब हम ये गरम तेल में डाल देंगे और गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे हमें तीन से चार मिनट तक वन साइडेड इसको क्रिस्पी होने तक इसको फ्राई करना है। अगर ये क्रिस्पी नहीं होंगे तो ये टूटने लगेंगे, इसीलिए आप इसको तीन से चार मिनट तक वन साइडेड मीडियम फ्लेम पे आप इसको क्रिस्पी होने दें। उसके बाद आप इसको पलटें। आप इसको स्पून की मदद से या कोई भी स्पैचुला की मदद से आप बहुत इसको सावधानी से आप इसको पलटें। ये देखिए ये बहुत अच्छा गोल्डन सा कलर एक आ चुका है वन साइडेड, और दूसरा साइड भी इसका इसी तरीके से हमें कलरफुल कर लेना है। अब इसको हम निकाल लेते हैं और इसको आप गर्मा गर्म रेड चटनी के साथ या ग्रीन चटनी के साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मेरे पेज को ज़रूर फॉलो करें। रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट करें। Thanks for.